to Nav classes. कैसे हो आप सब? सो, आज हम डिस्कस करने वाले हैं कंप्लीट बजट 2022 जो आया है Union Budget, ठीक है। सो, इसको मैं डिटेल में डिस्कस करने वाली हूँ एंड ऑल्सो एक एक चीज़ जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से उसको भी डिस्कस करेंगे। इसीलिए इस पर्टिकुलर क्लास के लिए मैंने डिटेल में you know PDF create की है। इसकी पीडीएफ टेलीग्राम पे nav classes ज्वाइन करके रखिए, वहाँ पर आपको मिलेगी, ठीक है। सो जल्दी से आ जाइए live so that we will start. हाँ जी, सो अनअकैडमी पे आपको मैं complete paper 1 paper 2 commerce पढ़ाती हूँ, तो एक ही जगह पे सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं और आज 20% डिस्काउंट मिल रहा है nav classes कोड पे और आज आखिरी दिन है सेकेंड फैब इसकी, ठीक है। सो गूगल पे भी आप सर्च कर सकते हैं best educator for N T U G C NET, you will get Navdeep Kaur and उससे अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं मेरे से। टेलीग्राम पे nav classes आ गया नेटवर्क ना, रिकनेक्टेड, यस ओके। सो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर। सो फ्रेंड्स, आज रात को 10 पी एम हमारी क्लास है। इसका लिंक मैंने पिन भी कर दिया, डिस्क्रिप्शन में भी दिया, तो मेक श्योर आप लीजिएगा, ठीक है। हाँ जी, और अनलॉक ट्वेंटी, ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिल रहा है आज आपको nav classes कोड पे, और आपको Paper 1 Paper 2 दोनों एक ही सब्सक्रिप्शन में मिल जाएंगे अगर आपके इनमें से सब्जेक्ट अवेलेबल है तो। मैं आपको A to Z complete paper 1 पढ़ाने वाली हूँ, ठीक है। और अगर आपका कॉमर्स है तो कॉमर्स से मैं ही पढ़ाऊंगी जी। सो, ये हमारा नया बैच आज से स्टार्ट हुआ है कॉमर्स का भी, जिसके अंदर लीगल एस्पेक्ट में पढ़ा रही हूँ, तो Paper 1 कॉमर्स का बैच एंड Paper 1 इंग्लिश का बैच, और भी बहुत सारे बैचेज हैं, so you can definitely come. और डेली मेरी फ्री क्लास होती है आपके साथ nav classes यूट्यूब चैनल पे, तो मेक श्योर कि लिया कीजिए, ठीक है। सो, अगर आप सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं तो अभी ये हमारी सीक्वेंस है, लाइक पीपल एनवायरनमेंट चल रहा है, फिर उसके बाद मैथमेटिकल रीजनिंग एंड ऑल चलेगा, बीच में मैंने वेस्टर्न लॉजिक एंड ऑल की क्लास रखी है तो वो होगी। एंड कॉमर्स का नया लीगल एस्पेक्ट आज स्टार्ट हुआ है और यहाँ से ऑल 10 यूनिट्स आपकी आने वाली हैं आगे। सो, मेरे जो नोट्स हैं English medium and Hindi medium दोनों में ही आपको सब्सक्रिप्शन में मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं अपना बजट। तो फ्रेंड्स, बजट में बेसिकली टोटल 6 पिलर्स होते हैं। फॉर एग्जांपल, सबसे पहले हेल्थ एंड वेलबींग के ऊपर बजट डिक्लेयर होता है, उसके बाद फिजिकल एंड फाइनेंशियल कैपिटल, और फिर इंक्लूसिव डेवलपमेंट करनी है, financial inclusion and all. Human capital में हम आपका एजुकेशन भी आ जाएगा, research and development and government, minimum government and maximum governance, ठीक है, कि गवर्नमेंट जो है उनकी ब्यूरोक्रेसी कम हो और गवर्नेंस मतलब कि ट्रांसपेरेंसी, अकाउंटेबिलिटी बढ़े जी। सो, सबसे पहले आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है यहाँ से जो हमारा बजट का एक्सपेंडिचर है, खर्चा है, वो हमारे टॉपिक से रिलेटेड कौन कौन सा होना चाहिए उसके बारे में डिस्कस करना। तो मैं यहाँ पर जूम करके दिखा देती हूँ आपको।
नहीं भी दिख रहा तो मेरे से सुन लो, ठीक है। Department of school education and literacy के लिए इनका जो अमाउंट आया है वो है लगभग sixty three thousand four forty nine. और हायर एजुकेशन के लिए जो अमाउंट है, हायर एजुकेशन के लिए ये अमाउंट है basically forty thousand eight ten something, ठीक है। सो इन दोनों को प्लस कर देंगे तो लगभग आपका वन हंड्रेड थाउजेंड हो जाता है। तो दिस इज हाउ कि बजट का कितना वो एस्टिमेशन है, ठीक है, कि ये लोग स्पेंड करेंगे हायर एजुकेशन एजुकेशन के ऊपर। अब आते हैं ministry of environment forest climate change, क्योंकि हमारे लिए हायर एजुकेशन पेपर में आता है और education ministry of people environment आता है, तो इसलिए ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो पीपल एंड इन्वायरमेंट से रिलेटेड टू नाइन वन फाइव, ठीक है, तो two nine one five budget है। ओके, सो कुल मिला के अगर मैं यहाँ से लिख दूँ तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा, ठीक है। सो uh, ये तो टोटल रिवेन्यूज़ है, कैपिटल एक्सपेंडिचर है, ठीक है। अच्छा, इसकी इतनी अभी ज़रूरत नहीं है। सो फिस्कल डेफिसिट की अगर हम बात करें फ्रेंड्स, तो ये चार्ट काफ़ी अच्छा है और इम्पोर्टेंट है आपके लिए कि फिस्कल डेफिसिट गवर्नमेंट ने कितना पैक किया है। तो जब कोविड चल रहा था तो उस टाइम पे एक्चुअल हमारा 9.2 गया था कि ये फिस्कल डेफिसिट होता गया है। ये बेसिकली होता है कि हमारा नेगेटिव में गया है अमाउंट। एक पूरी प्रॉपर बैलेंस ऑफ पेमेंट होती है, इसमें गवर्नमेंट जो खर्चे करती है और गवर्नमेंट को जो मिलता है उसको माइनस करे तो खर्चे ज़्यादा हो गए और मिला कम, ठीक है, रिवेन्यू कम हुआ। तो 9.2 डेफिसिट गया था बिकॉज ऑफ कोविड। अब उसके बाद आ, बाकी एस्टिमेटेड है और रिवाइज एस्टिमेशन इस साल का लगाया जा रहा है कि हो सकता है 6.9 हो डेफिसिट। तो मतलब डेफिसिट हमारा 9.2 से 6.9 हुआ है और ये काफ़ी अच्छा है। अब हम आ जाते हैं अपना एस्टिमेशन पे। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से पेपर में क्वेश्चन भी आ जाते हैं, ठीक है। सो फिस्कल डेफिसिट अगले आने वाले जो साल है 2022 से लेकर 23 तक, तो इसका पैग किया है। पैग करना मतलब फिक्स कर देना कि इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। सो वो 6.4 फिक्स कर दिया है। रिवेन्यू डेफिसिट की बात करें तो वो 3.8 और बस ये दो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अब कंपोजिशन ऑफ एक्सपेंडिचर, टोटल खर्चा गवर्नमेंट सबसे ज़्यादा कहाँ करती है और सबसे कम कहाँ करती है, आप आराम से देख सकते हो। इस पूरे बॉक्सेस से समझ में आ रहा है, ग्राफिक्स से, ठीक है। इसको थोड़ा जूम करके देखना चाहें थे तो अभी आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हमें दिखाई दे रहा है, ठीक है। एक्सपेंडिचर, ये रहा एजुकेशन का एक्सपेंडिचर, बहुत ही टोटल का कुछ ही हिस्सा है, कम ही है, ठीक है। और यहाँ से प्लानिंग का भी एजुकेशन का आ, कम है। और सबसे ज़्यादा जो खर्चा मेनली किया जाता है वो इंटरेस्ट देने में मेनली किया जाता है।
सो, अगर हम इस पॉइंट से देखें तो यहाँ पे बहुत इजीली आपको ये ग्राफ समझ में आ जाएगा कि जो एस्टिमेशन है, मेजर ट्रेंड एक्सपेक्टेशन है एक्सपेंडिचर की, तो एजुकेशन के अंदर टोटल कुल मिला के प्राइमरी और सेकेंडरी कितना हो गया, एक लाख, one lakh four thousand two seventy eight, one lakh four thousand two seventy eight, ठीक है। अब मैं एक बात बताती हूँ कि इससे कई गुना, कई साल पहले भी आप चले जाओ और आपको पता होगा कि चार्टर एक्ट आया था, ठीक है। सो कौन सी ईयर में आया था बताइए? जब ब्रिटिश इंडिया वाले थे तो उन्होंने एजुकेशन के लिए सबसे पहले एक लाख रुपए मेनली इन्वेस्ट करने को कहा था। हाँ, यहाँ पर भी एक लाख है, लेकिन ये फिगर करोड़ में पहुँच चुकी है। यस, मतलब लगभग you know आप कह सकते हो कि वैसा वाला प्रोपोर्शन हम याद कर सकते हैं, उसका सौ गुना ही हो गया क्योंकि करोड़ में चला गया है। हाँ जी। सो बजट की प्रोफाइल अगर हम बहुत ध्यान से देखें तो यहाँ पे दिखेगा कि टोटल बजट का जो साइज़ है वो है thirty nine point four five. Yes, हाँ, वेरी गुड, एटीन थर्टीन में, नाइस। सो इसके अंदर अगर हम देखें कि कहाँ से आएगा बजट का साइज़ और कहाँ लगेगा, तो यहाँ पे मार्केट से लोन उठाया जाता है, डेट रिसिप्ट्स मिलती है हमें, ठीक है, कैपिटल रिसिप्ट्स मिलती है, टैक्स की रिसिप्ट्स मिलती है, कस्टम से पैसा मिलता है, यूनियन एक्साइज से टैक्स जो गवर्नमेंट हमसे लगाती है, ठीक है, स्टेट लेवल के टैक्स, नॉन टैक्स रिवेन्यू भी होते हैं, कुछ कुछ डिविडेंड और प्रॉफिट वगैरह भी होते हैं, वो बहुत ही छोटा हिस्सा है। चलिए, टैक्स से काफ़ी रिसिप्ट होती है। अब आ जाते हैं इस साइड पे। सो, खर्चा कहाँ करती है उसके बदले में गवर्नमेंट? गवर्नमेंट खर्चा करती है, कुछ स्कीम्स निकालती है आप लोगों के लिए इतनी सारी, उसमें सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स निकलती है, इकोनॉमिक सर्विस सब्सिडीज मिलती है, फूड वगैरह पे खर्चा करती है, और ट्रांसफ़र इस्टेब्लिशमेंट एक्सपेंडिचर इन सब पे, ठीक है, तो इंटरेस्ट पेमेंट पे आपको खर्चा करती है। तो ये थोड़े एक्सपेंडिचर मतलब कहाँ से आया और कहाँ गया उसका एक ओवरव्यू है। अब हम डिटेल में पढ़ेंगे, मैंने कुछ एक्सप्लेनेटरी चार्ट सबसे पहले दिखा दिए, now we will discuss in detail. So reinvigorating human capital, सबसे पहले मैं उन स्टूडेंट्स के लिए डिस्कस कर रही हूँ जो Paper 1 से भी बिलोंग करते हैं, ठीक है, क्योंकि फिर उसके बाद हमारा कॉमर्स वाला टॉपिक भी इसी के बजट के अंदर बहुत डिटेल में टैक्स वगैरह आ जाता है, तो वो भी हम डिस्कस करेंगे। If you are willing, yes you can keep. Then friend, सबसे पहले हम हायर एजुकेशन और पीपल एनवायरनमेंट से रिलेटेड जनरल अवेयरनेस जो बजट से बनती है वो डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो let's see. So national education policy जो हमारी है, इसके अंदर आ, ये रिसेंटली अनाउंस की गई है, है ना। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का ईयर बताइए जल्दी से। सो, इस एजुकेशन पॉलिसी के अंदर 100 न्यू सैनिक स्कूल्स खोले जाएंगे, जो कि एन जी ओज, प्राइवेट स्कूल्स और स्टेट के द्वारा फंडेड होंगे उनकी पार्टनरशिप्स में। देन ये जो बजट सेटअप किया गया था उससे पहले नाइनटीन, टू थाउजेंड नाइनटीन, टू थाउजेंड ट्वेंटी में ही, ठीक है, तो उसमें भी ये कहा गया था कि higher education commission of India आएगी यूजीसी की जगह पे, है ना। सो, इससे रिलेटेड बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट जनरल अवेयरनेस है आपकी। सो लेट अस सी। तो फ्रेंड्स ये रहा हमारा higher education council of India, H E C I. अब इस पर्टिकुलर काउंसिल किसी ने नहीं बताया भाई मेरे को, चलो ठीक है, वो वाली फर्स्ट वाली आप बता रहे हो, आप सेकंड बता रहे हो, अभी वाली 2019 वाली बोला था मैंने, ठीक है। अच्छा, तो ये जो पॉलिसी निकाली थी हायर एजुकेशन के ऊपर, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, इसके अंदर ये बोला कि हिकी आएगा, यानी कि higher education commission of India आएगी। अब इसके अंदर इस बजट में जो 2022 का बजट आया है, इस बजट में क्लियरली डिफाइन किया गया है कि चार तरीके के व्हीकल्स होंगे मेनली। हाँ, 2020 वाली एनईपी और बजट 2019 में आया था। स्टैंडर्ड सेटिंग्स कि जैसे यूजीसी आज की डेट में स्टैंडर्ड्स को सेट करते हैं, रूल्स बनाते हैं, वही पावर इनके पास होगी। एक्रीडेशन, एक्रीडेशन की पावर जैसे एनबीए या फिर नैक के पास है, वो पावर अगेन इनके पास होगी। रेगुलेशन, दूसरों को रेगुलेट करने वाली पावर अभी यूजीसी के पास ही है, वो सब। फंड देने की, ग्रांट्स देने की यूजीसी के पास है, वो सब। तो ये चार व्हीकल्स, मतलब चार एरिया में ये काम करेंगे, ठीक है, फोर एरियाज में काम करेंगे। यस, और हमारी सिटी में रिसर्च इंस्टीट्यूशंस, क्या कहते हैं, यूनिवर्सिटीज़, ठीक है, कॉलेजेस जो सपोर्ट किए जा रहे हैं गवर्नमेंट के द्वारा, तो बहुत सारे हैं। इसका एग्जाम्पल दिया जैसे कि हैदराबाद, हैदराबाद में टोटल 40 ऐसे इंस्टीट्यूशन है जो प्रॉपरली गवर्नमेंट के द्वारा सपोर्ट किए जा रहे हैं। एंड इनको फॉर्मल अम्ब्रेला स्ट्रक्चर को और ज़्यादा क्रिएट करना है ताकि सबको फ्रीडम मिले। इतने ही सारे हायर एजुकेशन के जो इंस्टीट्यूशंस हैं इनको ऑटोनॉमी मिले, ऑटोनॉमी मतलब फ्रीडम मिले। यस, एक बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम बताई गई हायर एजुकेशन से रिलेटेड, वो है ग्लू ग्रांट स्कीम। ये ग्लू क्या होता है? ग्लू होता है जिससे चिपकता है, राइट। सो यहाँ ये भी यही है, ग्लू ग्रांट स्कीम के अंदर जो इंस्टीट्यूशंस है उनको साथ लेके आया जाएगा और मतलब वो आपस में एक दूसरे के साथ रिसोर्सेज को शेयर करेंगे, right. This is very important thing कि एक दूसरे के साथ रिसोर्सेज को शेयर करेंगे, चिपक जाएंगे एक तरीके से, ठीक है। डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस साथ आएंगे, they will share the resources and फिर एक दूसरे की हेल्प करेंगे ताकि ये डेवलप कर सके, ठीक है। सो स्टूडेंट जो है वो यहाँ पे क्या है कि जो स्टूडेंट है इन सभी के सभी, हाँ ये अमाउंट लर्न करनी है। अमाउंट कहाँ है अभी? अभी तो हम नॉर्मल डिस्कस कर रहे हैं। जो अमाउंट थी हायर एजुकेशन Paper 1 की वो बता दी मैंने, वो करनी है।
सो फ्रेंड्स, ये जो स्टूडेंट्स हैं एक दूसरी यूनिवर्सिटी में इजीली जा सकते हैं पढ़ाई करने, तो इसमें फिर प्रॉब्लम नहीं होगी, इंटीग्रेशन अच्छा हो जाएगा। ये है glue grant scheme, yes, multi disciplinary बनाने के लिए ये स्कीम निकाली गई है। Then accessible higher education Ladakh में बनाने के लिए कहा गया है कि हमें सेंट्रल यूनिवर्सिटी लेह में बनानी होगी, तो इसके बारे में भी बोला है, ठीक है। देन नेशनल अप्रेंटिसशिप स्कीम जो श्रेयास चल रही है, आपको पता है, इसके अंदर जो स्टूडेंट्स स्टडी कर रहे हैं already like B A vocational and all, तो साथ में उनको सिक्स थाउजेंड पर मंथ का स्टाइपेंड भी मिलता है पढ़ते पढ़ते, मैंने बहुत बार बताया है। अब ये स्कीम कब निकाली गई थी? 2016 में निकाली गई थी। देखो ये जो इंटरनेट पे अभी आपको बजट से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन मिल रही थी, तो आपको पता है वो जनरली सभी के लिए थी, लेकिन उसको N T A NET JRF के ऊपर कैसे लागू किया जाए उसकी वजह से मैंने इतनी मेहनत करके स्लाइड्स बनाई हैं, राइट। तो आपको दिख रही होगी वो मेहनत, तो अच्छे से वीडियो को ध्यान से देखिए और सारे फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर कीजिएगा कि आपके हिसाब से ढाला है मैंने इनको कि आपको क्या चाहिए होगा उसमें से। हम्म सो इन्होंने जो नेशनल अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम 2016 में निकाला था, अब वो उसको एक्सटेंड कर दिया गया है, क्योंकि वो था सिर्फ अंडर ग्रेजुएशन स्टूडेंट्स के लिए, है ना। अब उसको पोस्ट ग्रेजुएशन में भी एक्सटेंड कर दिया है। अब जब पोस्ट ग्रेजुएशन में एक्सटेंड किया तो उसका नाम हो गया है नेशनल अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग प्रोग्राम, ठीक है, नैट्स, ताकि वो पोस्ट एजुकेशन अप्रेंटिसशिप करा सके। मतलब जब वो पढ़ाई कर ले बच्चे, उसके बाद भी उनको अप्रेंटिसशिप की हेल्प मिले। अप्रेंटिसशिप होता क्या है? हाँ, टेलीग्राम पे nav classes सर्च करो, वहाँ मिलेगी पीडीएफ, ठीक है। अप्रेंटिसशिप का मतलब होता है कि स्टूडेंट जब पढ़ाई कर रहे हैं उसके साथ साथ इनको इंडस्ट्रीज में भेजा जाता है और वहाँ पे स्किल्स सीखते हैं और काम भी करते हैं, तो उसका उनको थोड़ा बहुत स्टाइपेंड पैसा भी मिलता है, ठीक है। तो ट्रेनिंग भी दी जाएगी ग्रेजुएट्स को, डिप्लोमा होल्डर्स को, इंजीनियरिंग के अंदर। तो पोस्ट एजुकेशन बोला है, पोस्ट एजुकेशन, ग्रेजुएशन नहीं, मतलब पढ़ाई के बाद भी अप्रेंटिसशिप को कंटिन्यू किया जा सकता है। यस, सो ये एक इनिशिएटिव भी लिया गया है, partnership with world institutions. So दुनिया के कौन कौन से इंस्टीट्यूशंस को आज मेनली, कल मेनली यहाँ पर डिस्कस किया गया, वो है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। सो इधर बोला है कि स्किल क्वालिफिकेशन असेसमेंट, मतलब कि टेस्ट वगैरह, सर्टिफिकेशन, इन सबको सर्टिफाइड वर्कफोर्स बनाना है। मतलब हमारे जो स्टूडेंट्स हैं उनके अंदर स्किल्स जगानी है with tie up with other countries also, right. So उन्होंने कोलैबोरेट किया है ट्रेनिंग, इंटर ट्रेनिंग प्रोग्राम, मतलब टी आई टी पी, इन प्रोग्राम्स के बारे में ज़रूर से मेंशन कीजिए। और ये जो प्रोग्राम है इंडिया और जापान के साथ है, ठीक है। सो यहाँ से भी बच्चे वोकेशनल एजुकेशन सीख सकेंगे, टेक्निक्स, नॉलेज, स्किल्स को इम्प्रूव कर सकेंगे। यस।
सो जुलाई 2019 में जो उन्होंने अपनी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी निकाली थी, उसके अंदर नेशनल रिसर्च फाउंडेशन बनाने का कहा गया था। तो यस, उसी को बजट में अगेन से हाईलाइट किया गया कि नेशनल रिसर्च फाउंडेशन रिसर्च को बढ़ावा देने के लिए बनानी है, ताकि रिसर्च ज़्यादा से ज़्यादा की जा सके नेशनल प्रायोरिटी थ्रस्ट एरिया में, कि हमारे देश के लिए कौन कौन से ज़्यादा प्रायोरिटी एरियाज हैं जिनमें रिसर्च करने की ज़रूरत है। नेशनल और फिर आपने ये भी सुना था, मैंने जनरल अवेयरनेस में काफ़ी सारी चीज़ें ऑलरेडी इनमें से करवा दी थी पहले भी। तो गवर्नमेंट ने एक स्कीम निकाली थी कि लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना है, ठीक है। तो नेशनल लैंग्वेज ट्रांसलेशन मिशन कि हमें इंडिया की सभी लैंग्वेज में कंटेंट को ट्रांसफर ट्रांसलेट करना है, तो ये एन टी एल एम मिशन भी निकाला गया है। उसके अलावा न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड, ये public sector undertaking department of space बनाना होगा, जो कि basically execute the P S L V, मतलब ये सैटेलाइट को लॉन्च करेंगे, ठीक है। पी एस एल वी से सैटेलाइट को लॉन्च करेंगे, ये वाली सैटेलाइट को लॉन्च करेंगे ब्राज़ील के तरफ से, ठीक है। सो यहाँ पे ये इसको कहा जाएगा कि ये क्या है, ये पार्ट है ज्ञान यान मिशन एक्टिविटीज़। इस सैटेलाइट से आपके एजुकेशनल एजुकेशनल चैनल आते हैं, ठीक है, डिश टीवीज वगैरह पे, तो वो चीज़ है। सो ये launch first unmanned launch is slated for December 2021। पहला ऐसा जो लॉन्च है वो कहा गया कि लॉन्च करने को कहा गया था दिसंबर 2021 को। नाउ न्यू स्पेस हो गया India limited, Gaganyaan mission activities for Indian astronauts. अभी ये जो ज्ञान यान एक्टिविटीज है ये क्या चीज़ है? ये स्पेस एक्टिविटीज़ इंडिया से जो ऐसे स्टूडेंट्स हैं या ऐसे लोग हैं जो एस्ट्रोनॉट बनना चाहते हैं या एस्ट्रोनॉट की स्टडी कर रहे हैं, तो उनके लिए ये जेनरिक स्पेस फ्लाइट एस्पेक्ट के रूप में इनको ट्रेनिंग दी जाएगी, तो इसलिए इसको ज्ञान यान मिशन को लॉन्च किया गया है, ठीक है। और ये स्पेस इंडिया लिमिटेड की वजह से ये वाली satellite. I hope this is clear. अच्छा, अभी हम नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को थोड़ा और डिटेल में डिस्कस करते हैं। देखो ज़्यादा जूम नहीं हो गया। स्टैंड नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के अंदर स्टैंडर्ड्स डेवलप किए गए हैं स्कूल टीचर्स के लिए, ताकि वो national program professional standard for teachers N P S T, तो स्कूल टीचर्स को क्या करवाया जाएगा, उनकी जो स्टैंडर्ड्स हैं उनको अपग्रेड किया जाएगा।
सो, इसको बोला गया एनपीएसटी। इसका जल्दी से फुल फॉर्म लिखिए, एनपीएसटी क्या है? NPST national professional standard for teacher. Teachers के लिए क्या प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स होने चाहिए, इससे जो टीचर्स की कैपेबिलिटी है, काबिलियत है, वो बढ़ेगी। और 92 लाख जो टीचर्स हैं पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर्स के, उनकी कैपेबिलिटीज, स्किल्स को इंक्रीज किया जा सकता है, ठीक है। एक यूनिक इंडिजीनियस, मतलब कि जो बच्चे पढ़ रहे हैं तो उनको आपको पता है कि टॉयज से पढ़ाएंगे तो उनकी जो नॉलेज है वो जल्दी स्कैच करेगी, राइट, लर्निंग बाय डूइंग होगी। तो इसलिए ऐसे टॉयज को इंक्लूड करना है स्टडी के अंदर, खिलौनों को इंक्लूड करना है जो कि इंडिजीनियसली बने हैं इंडिया में, ताकि पैडागोजी दी जा सके, बच्चों को सिखाया जा सके, पढ़ाया जा सके। नेशनल डिजिटल एजुकेशनल आर्किटेक्चर, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें निकली हैं एजुकेशन से रिलेटेड, बहुत सारी चीज़ें हैं जी। N dear, N dear, N dear का मतलब क्या है? नेशनल डिजिटल एजुकेशन आर्किटेक्चर। ये एक ढांचा होता है, आर्किटेक्चर मतलब ढांचा जो सेटअप किया जाएगा, digital first mindset where digital architecture will not only support teaching, ये सिर्फ टीचिंग में ही सपोर्ट नहीं करेगा, बल्कि इसके साथ साथ एजुकेशन कैसे प्लान करनी है, गवर्नेंस का मतलब कि हर किसी पर्सन को किस तरीके से एजुकेशन पहुंचे ट्रांसपेरेंटली, कोई भेदभाव ना हो, ठीक है, और जो पढ़ा रहे हैं सही अच्छा पढ़ाएं, ये सब एडमिनिस्ट्रेटिव एक्टिविटीज़ स्टेट और यूनियन टेरिटरीज के अंदर इन सबको भी इंक्लूड करना है, स्टेट में भी और यूनियन टेरिटरीज में भी, ठीक है। So this is NDEAR. NDEAR क्या चीज़ है? नेशनल डिजिटल एजुकेशनल आर्किटेक्चर, मतलब कि आप एक जगह से डिजिटली इस तरीके का ढांचा बनाएं, स्ट्रक्चर बनाएं कि कोई भी कहीं से भी पढ़ सके, सिंपल। देन नेक्स्ट आ जाते हैं, there are number of senior and retired teachers. अब इन्होंने रिटायर्ड टीचर्स को भी वापस बुलाने का काम कर लिया है, just because of digital education जो देनी है इसलिए। सो, इसके अंदर वो लोग ऑफलाइन के लिए क्या करना चाहिए उनसे एडवाइस लेंगे, डिजिटल एजुकेशन के लिए भी उनका हेल्प लेंगे, सो दैट एजुकेशन में कहीं भी टीचर्स की कमी ना हो और उनकी स्किल्स को यूटिलाइज किया जा सके। उसके अलावा 2021-22 में काफ़ी स्कूल टीचर्स को ट्रेनिंग ऑलरेडी दे भी चुके हैं, ठीक है, लिखा हुआ है 56 lakh school teacher through the national initiative Nishtha. Nishtha की फुल फॉर्म भी पेपर में कितनी बारी आई थी? Nishtha national initiative for school heads and teacher for holistic developments, मतलब कि जो स्कूल के हेड हैं, प्रिंसिपल्स वगैरह और टीचर्स हैं, उनकी डेवलपमेंट टाइम टू टाइम करवाना है।
और क्या है, सीबीएसई के जो बोर्ड एग्जाम्स हैं उनको चेंज करना होगा, उनको रिफॉर्म करना होगा, उनमें कुछ चेंजेस लेके आने होंगे, ठीक है। सो यही चीज़ लिखी हुई है कि अब ये चेंजेस 2022-23 से ही आ जाएंगे। इसके अंदर एग्जाम्स को रट्टाफिकेशन के बजाय जो पेपर में क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो पूछे जाएंगे एनालिटिकल, वो पूछे जाएंगे कंसेप्ट क्लियर है कि नहीं, वो पूछे जाएंगे कि वो अपनी स्किल को अप्लाई कर पाएंगे कि नहीं। तो सीबीएसई का भी जो बोर्ड एग्जाम्स हैं उसका स्ट्रक्चर को चेंज किया जाएगा और अभी अप्रैल से जो सेशन स्टार्ट हो रहा है उससे ही लागू हो जाएगा। Yes, promote enhance academic collaboration, सभी स्टूडेंट टीच सभी इंस्टीट्यूशंस का आपस में कोलैबोरेट करवाना है, ठीक है। तो इसमें ट्यूनिंग करानी है, जॉइंट डिग्री दे सके। अभी हमने बात की बहुत सारे एजुकेशन ग्लू वाली ना, ग्लू ग्रांट की भी हमने बात की थी कि ये सब मिलके एक दूसरे के साथ स्टूडेंट इधर भी पढ़ सकता है उधर भी पढ़ सकता है, ठीक है। और डुअल डिग्री दिया जा सकता है, जॉइंट डिग्री दिया जा सकता है, ट्विनिंग अग्रीमेंट्स हो, अरेंजमेंट्स हो जाएंगे। यस, नेशनल डिजिट, अब हमारा जो एजुकेशन का पार्ट है वो अभी थोड़ी देर ख़त्म हुआ है, इसके बाद आगे भी आ जाएगा, ठीक है। पेपर अमेंडमेंट में आएगा, तो पूरा बजट जरूर देखिए, ठीक है, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए ही गवर्नमेंट लेके आती है और आप ही लोगों के लिए मैंने इतनी मेहनत करके बनाया है। तो देखो अभी हेल्थ सेक्टर के लिए क्या बेनिफिट आए हैं। डिजिटल हेल्थ इकोसिस्टम एक इम्पॉर्टेंट प्लेटफॉर्म होगा जिसके अंदर ऑनलाइन इकोसिस्टम है ये, जिसके अंदर डिजिटल रजिस्टर किया जा सकता है, जो भी हेल्थ प्रोवाइड करना चाहते हैं, हेल्थ की फैसिलिटीज़ देना चाहते हैं, इक्वल हेल्थ आइडेंटिटी जिनकी मानी जाएगी एक दूसरे के साथ, ठीक है। तो ये बेसिकली फाइनेंस मिनिस्टर सीतारमन जी ने बताया है। Then national telemental health programme, अब telemental health is very important क्योंकि आज की डेट में कोविड का भी टाइम जो निकल रहा है या फिर अदर प्रॉब्लम्स भी हैं, तो लोगों का मेंटल प्रेशर की वजह से बहुत ज़्यादा इश्यूज चल रहे हैं। तो इस चीज़ को ठीक करने के लिए टेलीमेंटल हेल्थ, मतलब कि इनकी जो दिमागी हेल्थ है इसको अच्छा करने की ज़रूरत है, ठीक है। आपको यहाँ पर पॉइंट टू बी नोटेड, मनोदर्पण, मनोदर्पण स्कीम भी निकाली गई थी ताकि आपकी इमोशनल इंटेलिजेंस को इंक्रीज किया जा सके। सिमिलरली अब उधर टेलीमेंटल बोल दिया कि कॉल पे भी एक तरीके से उनको हेल्थ रिलेटेड मेजर्स देने हैं जी। 23 टेलीमेंटल हेल्थ सेंटर खोले जाएंगे, किसके साथ? निम्हांस बीइंग नोडल सेंटर, इसमें निम्हांस में मेन सेंटर होगा और I triple I T Bangalore provide करेंगे इसकी technological support, triple I T Bangalore. Health care sector की प्रोग्रेस, बाकी इनकम टैक्स अलाउेबल एक्सपेंडिचर।
अगर कोई इसका income tax is not allowable expenditure for computation of business income, so यहाँ पर इसका बेनिफिट बिजनेस इनकम में नहीं ले सकते आप, ये लिखा हुआ है, ठीक है। और हेल्थ एंड एजुकेशन सेस तो आपको लगता ही है फोर परसेंट, तो वो भी आगे लगेगा सरचार्ज के ऊपर, ठीक है। पहले इनकम टैक्स आता है, उसके बाद अगर सरचार्ज बनता है तो सरचार्ज लगेगा, फिर उसके बाद लास्ट में हेल्थ एंड एजुकेशन सेस लगता है चार परसेंट, वो सभी का लगेगा, वो लिखा हुआ है। Now new centrally sponsored scheme निकाली गई है, और वो स्कीम कौन सी है? आत्मनिर्भर भारत, आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना। तो इसके अंदर ये जो रुपीस करोड़ में है ना आंकड़े, ये नहीं याद करने होते आपको, परसेंटेजेस वाले आंकड़े याद करने होते हैं। और वैसे भी मैंने जो सबसे ज़्यादा बताया हायर एजुकेशन और पीपल एनवायरनमेंट के, वो ज़्यादा करने थे, ठीक है। न्यूट्रिशन के लिए आप स्कीम्स को सुनो, स्कीम कौन सी निकाली गई है। स्कीम्स में यहाँ पे दो स्कीम्स को आपस में मर्ज कर दिया गया है, सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशनल प्रोग्राम, पोषण अभियान, इनको आपस में इकट्ठा कर दिया गया है। और फिर उसकी जगह पे क्या लॉन्च किया गया है? Mission Poshan 2.0। So now there is new mission, mission Poshan 2.0। Write down कौन सी स्कीम को मिलाकर इकट्ठा कर दिया है? न्यूट्रिशन प्रोग्राम को और पोषण अभियान को इकट्ठा कर दिया गया है, ठीक है, ताकि आ, सभी को पोषण मिले और इसके अलावा वाटर सप्लाई को भी इम्प्रूव करना है, ठीक है। हाँ जी, सरचार्ज क्या होता है? इनकम टैक्स के ऊपर सरचार्ज तब लगता है जिसकी इनकम बहुत ज़्यादा होती है, लाइक एक करोड़ से ऊपर। नॉर्मल लोगों को नहीं लगता, ज़्यादा इनकम को लगता है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने बहुत बारी स्ट्रेस किया है कि साफ पानी, स्वच्छ पानी की बहुत इंपॉर्टेंस है, इसलिए यहाँ पर भी यूनिवर्सल हेल्थ अचीव करने के लिए sanitation, clean environment prerequisite है। जल जीवन मिशन अर्बन एरियाज में, शहरी एरिया में ज़रूरी है। अर्बन लोकल बॉडीज़ में जल जीवन मिशन को स्ट्रेस किया गया है। आंकड़े नहीं करने इसलिए मैं नहीं बता रही, जिधर करने हैं वहाँ मैं बता रही हूँ डिटेल में। स्वच्छ भारत स्वस्थ भारत के लिए क्या किया गया है, इसके लिए आपको एक तो पीछे था है ना, जो मिशन पोषण 2.0 वो हो गया। हाँ, अभी हम जो बात करेंगे ये भी 2.0, बड़े 2.0 निकाल दिए उन्होंने। अर्बन स्वस्थ भारत मिशन 2.0 जिसको पाँच साल के लिए आ, लागू किया गया है, ठीक है, 2021 से 2026 तक। ओके, क्लीन एयर, साफ हवा मिलनी चाहिए, तो एयर पोल्यूशन से बचने के लिए उन्होंने कुछ बजट निकाला है। यस, अब फ्रेंड्स हेल्थ वाला सेक्टर कंप्लीट हुआ। अब हम बात करते हैं लोगों के फायदे की, कि अगर किसी के पास गाड़ियां हैं, है ना, कार, व्हीकल, एनी व्हीकल, तो उसको स्क्रैप करने के लिए ये जो स्कीम निकाली गई है, ये बजट में पूरी तरीके से इलेबोरेट नहीं की। मैं खुद आज जितना भी बजट है उससे रिलेटेड कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी आपके लिए लेके आ रही हूँ, तो वो भी लेकर आई हूँ, ठीक है। इलेबोरेटेड स्लाइड्स है पूरी, और ये चीज़ें मैंने फिर ऐड की हैं इस मिशन के हिसाब से जो मोदी जी ने निकाला था। So scrapping policy, scrap policy का मतलब होता है कि गाड़ियों को स्क्रैप किया जाएगा, ठीक है। गाड़ियों को जो पुरानी वाली होती हैं उनको स्क्रैप के भाव फिर बेचा जाता है, राइट। अब ये मिशन बेसिकली निकला था जो Union Budget 2021 में भी निकल गया था, और 2022 से फर्स्ट अप्रैल से ये मिशन पूरा लागू हो जाएगा, ठीक है। ये रहा, हाँ, अगस्त 2021 को निकला था। इसका नाम है vehicle scrappage policy. Vehicle scrappage policy कहती है कि अगर आपके पास कोई ऐसा व्हीकल है जो रेजिडेंशियल एरिया में, रेजिडेंशियल एरिया के लिए यूज़ करते हो तो वो 20 इयर्स, और अगर उस व्हीकल को आप मेनली कमर्शियल एरिया के लिए यूज़ करते हो तो 15 साल के बाद आपको उसका फिटनेस टेस्ट कराना होगा, ठीक है। और फिटनेस टेस्ट में अगर वो गाड़ी चलने लायक होगी, उसमें कुछ किया जा सकता है तो किया जाएगा, नहीं तो उसको स्क्रैप किया जाएगा। अगर आपकी गाड़ी स्क्रैप होती है तो उसका भी थोड़ा बहुत मनी मिलती है, पैसा मिलता है। अब वो स्क्रैप के बाद आपको एक सर्टिफिकेट देंगे। अगर वो सर्टिफिकेट आप नया वाला व्हीकल खरीदने के लिए दिखाएंगे तो आपको फ़ायदा मिलेगा, तो आपको फाइव परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा नया वाहन खरीदने में, न्यू व्हीकल खरीदने में। नई पुरानी कार बेची, स्क्रैप करा दिया उसको, फिर नई गाड़ी है उसका ऊपर पाँच परसेंट और छूट मिलेगी। Zero generation fee, registration fees, जो रजिस्ट्रेशन फीस ही इतनी ज़्यादा होती है वो भी कम हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी। ऑनर को स्क्रैप वैल्यू का जो पैसा है four to six percent ex showroom price के ऊपर नए व्हीकल के ऊपर भी मिलेगा। स्टेट्स गिव अप रिबेट, बल्कि 25% से लेकर 15% तक की रिबेट भी मिलेगी आपके पर्सनल और कमर्शियल व्हीकल्स के ऊपर। तो ये अगर किसी के पास वाहन है देन वो उसको 20 साल पुराना है, 15 साल पुराना है, तो उसको स्क्रैप में ले जाए तो उससे वहाँ से सर्टिफिकेट मिलेगा, तो नए वाले पे भी बहुत ज़्यादा सब्सिडीज है। आप समझ गए? हाँ जी, नेक्स्ट स्कीम। यस मैम, कल ही एग्जाम में आ, हाँ बहुत इंपॉर्टेंट है। देन प्रोडक्शन लिंक्ड स्कीम, मतलब जो जो प्रोड्यूस करेंगे, जितना ज़्यादा इंडिजीनियस प्रोडक्शन करते हैं उसके साथ लिंक्ड उनको बेनिफिट्स मिलेंगे। लाइक अचीविंग आत्मनिर्भर, आत्मनिर्भर बनाने के लिए। सो 60 लाख जॉब नेक्स्ट फाइव इयर्स में इससे जनरेट होगी।
तो इसमें कौन कौन से सेक्टर्स हैं, लाइक फार्मास्यूटिकल, मेडिकल, तो इधर मैं थोड़ा डिटेल लिखा है, वहाँ पे क्विक में लिखा है। देखो electronic technological product ministry of electronic के अंडर आता है, फार्मास्यूटिकल होता है दवाइयाँ, और टेलीकॉम डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन के पास आता है। फूड प्रोडक्ट्स कौन से डिपार्टमेंट में आता है, कई बार ये क्वेश्चन मैचिंग में यही पूछ लेते हैं। आपको पता है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर का भी क्वेश्चन Paper 1 में आया था कि ये बताओ कि वाटर वाली किसके अंदर आती है, डिजास्टर वाली किसके अंदर आती है, ठीक है। तो यू शुड नो अबाउट कि कौन सी वाला काम कौन सी मिनिस्ट्री के पास आता है, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ से एक चीज़ और बनती है जो इन्होंने समझाई है। अच्छा, मेरा वो हिल गया, वो ये है कि वाइट गुड क्या होती है, जो वाइट गुड जो बड़ी बड़ी चीज़ें होती हैं, capital goods like AC, LED, ठीक है, तो ये इन सब ये सब भी इसमें कवर होंगी। और सोलर पीवी मॉड्यूल्स वो बनाएंगे। मतलब ये क्या कहता है, जो लोग स्टार्टअप ओपन कर रहे हैं या जो लोग अपना काम कर रहे हैं प्रोडक्शन करने में इन सभी डिपार्टमेंट्स के लिए, तो इनको काफ़ी इंसेंटिव मिलेंगे और इनको आगे एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने में भी बेनिफिट मिलेगा, तो आगे एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट होगी। नेक्स्ट, नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन, अब ये क्या चीज़ है? सो फ्रेंड्स, सीतारमन जी ने बताया कि मैं December 2019 को ऑलरेडी अनाउंस कर चुके थे वो फैसिलिटीज़, सिस्टम, साइट्स, इंफॉर्मेशन इकट्ठी करना है, लोगों की नेटवर्क बनाना है और कंट्री के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि डेली लाइफ लोगों की इन्हीं चीज़ों पे डिपेंड है, ठीक है। तो इन सब से रिलेटेड उन्होंने बोला कि नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन क्रिएट करना है। और पेट्रोलियम और नेचुरल गैस के लिए गवर्नमेंट ने उज्ज्वला स्कीम निकाली हुई है जिसका ऑलरेडी काफ़ी लोग फ़ायदा उठा रहे हैं। उसके अलावा हंड्रेड और डिस्ट्रिक्ट इसमें इंक्लूड किए जाएंगे अगले तीन सालों में, और गैस को डिस्ट्रीब्यूट किया जा सकता है इससे। गैस पाइपलाइन प्रोजेक्ट को भी लिया गया है और इसको जम्मू एंड कश्मीर में भी लगाया जाएगा। गैस पाइपलाइन को जम्मू एंड कश्मीर में भी एक्सटेंड किया जा रहा है। देन नेक्स्ट इज, ये बहुत बड़ी चीज़ आ गई, स्पेशली जो बच्चे कॉमर्स या इस सब से रिलेट करते हैं। अब देखो कि इन्होंने कंसोलिडेट करने को बोल दिया है सेबी डिपॉजिटरी एक्ट, सेबी का जो एक्ट है उसके अंदर जो प्रोविजंस है, इसके प्रोविजंस, प्रोविजन मतलब इसके अंदर जो अलग अलग अमाउंट्स लिखे हुए हैं, ठीक है। पता क्या है, हम लोग इनकम टैक्स भी देखना है या कुछ भी करना है तो आधी चीज़ें सेबी में हैं, आधी चीज़ें यू नो सिक्योरिटीज कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में है, कोई गवर्नमेंट सिक्योरिटी एक्ट में है, और इन सबको इकट्ठा करके एक ही जगह पे मार्केट कोड बना दिया जाएगा। इससे फ़ायदा क्या होगा, अलग अलग एक्ट ढूंढने नहीं पड़ेंगे, जो कि बहुत ज़्यादा इशू होता है। जी, सो सेबी एक्ट किसके लिए है? Security exchange board of India, securities के लिए होता है। और ये भी अगेन सिक्योरिटी के लिए तीन तीन एक्ट बना रखे हैं। अब इनके प्रोविजन को इकट्ठा कर दिया जाएगा, ठीक है, प्रोविजन को इकट्ठा कर दिया जाएगा। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज एक्ट किसके लिए है, अगर आप डिटेल पढ़ना चाहते हो तो ये तो बेसिक चीज़ें मैंने ऐड की हैं। कंसोलिडेशन क्या ये अभी सीतारमन जी ने ये कहा कि this is first time, first time ऐसा हो कर रहे हैं हम, लेकिन क्या ये वाकई में फर्स्ट टाइम है? तो एक्चुअली अगर हम पीछे देखेंगे 2013 की बात करेंगे तो तब भी कुछ कंसोलिडेशन हुए थे जिसका नाम है financial sector legislative reform commission. अब इन्होंने फाइनेंशियल सेक्टर से रिलेटेड कुछ डिफरेंट डिफरेंट जो एक्ट्स थे उनको इकट्ठा करके एक में बनाया था, ठीक है। नाउ ये आपने गिफ्ट वाली बात बड़ी सुनी होगी, ये गिफ्ट क्या चीज़ है, किसको देना गिफ्ट, जल्दी से कमेंट में बताओगे थोड़ा। Government would support the development of world class fintech, finance related tech hub. तो ये जो गिफ्ट है ये basically Gujarat international finance tech city, ये एक टेक्नोलॉजी रिलेटेड सिटी का हब बन रहा है गुजरात में, जहाँ पे world class universities, world class higher education provide करने वाले इंस्टीट्यूशंस भी खुलेंगे। उसके अलावा फाइनेंशियल you know sector के लिए एक हब बना दिया जाएगा गुजरात को, और इसको बोला गया है international financial service centre. IFSC की फुल फॉर्म भी आ सकती है पेपर में, क्योंकि बहुत ज़्यादा जोर दिया गया इस बार इस पे। तो ये फाइनेंशियल हब बन जाएगा, जैसे हम कहते हैं ना साइबर हब का है इंडिया का, बेंगलोर में, ठीक है। सोफिन सिटी का हब का है मुंबई में। Similarly this will be finance hub, और काफ़ी टाइम से ये बन भी रहा है और तैयार होने वाला ही है बस, ठीक है। इसका काफ़ी टाइम से ही पहले ही चल गया था। हाँ जी, अच्छा, तो ये चीज़ क्लियर हो गई, गिफ्ट की फुल फॉर्म और ये सब क्या है। Increasing FDI in insurance sector, देखो रिजल्ट भी आ ही जाएगा, एक हफ्ते के अंदर अंदर आ सकता है। और दूसरा आपका जो कह रहे हो फॉर्म कब निकलता है, फॉर्म मार्च में निकलते हैं जून के लिए, ठीक है। तो इंश्योरेंस सेक्टर में पहले एफडीआई ओनली 49% थी, उसको इंक्रीज करके 74% कर दिया गया है, ठीक है। सो ये चीज़ हो गया आपका। और जो पब्लिक सेक्टर बैंक्स है इन सभी को रिकैपिटलाइज किया जाएगा, यानी कि इनकी जो कैपिटल है उसके अंदर और कैपिटल ऐड की जाएगी, न्यू फ्रेश कैपिटल बैंक्स में डाली जाएगी। नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज जो होती हैं, हाँ गुड, एनबीएफसी हम प्लस क्लास में भी पढ़ रहे थे बैंकिंग वाले टॉपिक के अंदर। तो नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनीज जो होती हैं जिनकी एसेट 100 करोड़ से कम है, अब उनको अलाउ कर दिया गया है कि वो <laughs> एसेट सिक्योरिटाइजेशन करते हैं, ठीक है। एसेट सिक्योरिटाइजेशन क्या होता है आपको पता ही है, सरफाइसी एक्ट के अंदर आता है कि जो बैड डेट्स होते हैं उनको यू नो उनको प्रॉपर पोर्टफोलियो में कन्वर्ट करके सिक्योरिटाइज करके उनको दोबारा से पब्लिक में उतारे जाता है। तो ये चीज़ें उनको भी अलाउ कर दिया गया है। नाउ लीगल एस्पेक्ट्स का ही ये टॉपिक है आपका। तो decriminalise procedure of companies act. Companies act already उसके अंदर अगर कोई फॉलो नहीं करता रूल्स तो पहले वो क्रिमिनल ऑफेंस हुआ करता था कभी, लेकिन अभी उस चीज़ को डीक्रिमिनलाइज कर दिया गया है कि अब ये क्रिमिनल क्रिमिनल इफेक्ट नहीं है, ऑफेंस नहीं है। आ, ये इसके बाद अगला स्टेप अब ये लिया गया है कि एलएलपी, क्योंकि कंपनी एक्ट का तो पहले कर चुके थे, एलएलपी लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप, इसको भी डीक्रिमिनलाइज कर दिया गया है, ठीक है, हाँ जी। दूसरा जो कंपनीज एक्ट के अंदर स्मॉल कंपनी, छोटी कंपनीज है, इनकी डेफिनेशन में चेंज किया गया है। पहले इनकी डेफिनेशन पाँच पचास लाख तक का था, उसको कर दिया टू करोड़, और जो पेड अप कैपिटल टर्नओवर है दो करोड़ था, उसको ट्वेंटी करोड़ कर दिया गया है, ठीक है। वन पर्सन कंपनी के अंदर एनआरआई भी वन पर्सन कंपनी बना सकते हैं, नॉन रेजिडेंशियल इंडिया, ये हम पहले ही डिस्कस कर चुके थे। लेकिन अब उनका रेजिडेंशियल स्टेटस को अगर हमें चेक करना है तो फिर उसके लिए इन्होंने चेंजेस कर दिए हैं। जो 182 डेज वाला था उसको 120 डेज कर दिया गया है, ठीक है, उसको 120 डेज कर दिया है। अच्छा, हाँ, अनरियल को रियल करके वहाँ कर भेजना, वही होता है सिक्योरिटाइजेशन। अच्छा, ई कोर्ट बना दी है, ऑनलाइन कोर्ट के मसले हल हुआ करेंगे अब, ठीक है, और national company law tribunal e court system के द्वारा भी काम करेगी। और ड्यूरिंग कमिंग फिस्कल ईयर, अभी आने वाले टाइम पे जो आपको पता है कि कंपनीज एक्ट से रिलेटेड जितनी अपडेट आती है, है ना, रूल्स वगैरह, वो एमसीए की वेबसाइट पर मिलती है। अब यहाँ पर एमसीए 21 का वर्जन थ्री निकाल दिया गया है, कहीं वर्जन टू आ रहे हैं, कहीं वर्जन थ्री आ रहे हैं, ठीक है। तो वर्जन थ्री पॉइंट जीरो में होगा क्या, सब कुछ ई सिक्योर ई में हो जाएगा, ऑनलाइन में हो जाएगा, ई सिक्योरिटी, ऑनलाइन ही एडजुडिकेशन, ऑनलाइन ही कंसल्टेंस, ऑनलाइन ही ग्रीवेंस हैंडलिंग, सब कुछ ऑनलाइन हो जाएगा। स्ट्रेटेजिक सेल हम लोग प्लस में करते हैं ना ये कि इंडिया स्ट्रेटेजिक सेल पे उतरा हुआ है, मतलब कि जितने भी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स हैं इनको हंड्रेड परसेंट प्राइवेटाइजेशन कर रहे हैं। तो अभी रिसेंटली बहुत बड़ा प्राइवेटाइजेशन हुआ, आपको पता है कि टाटा ने एयर इंडिया को ले टेक ओवर कर लिया। तो दिस इज हाउ कोविड के बजाय यहाँ पर ऑलरेडी स्ट्रेटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट गवर्नमेंट करे जा रही है। स्ट्रेटेजिक सेल का मतलब होता है हंड्रेड परसेंट प्राइवेटाइजेशन कुछ सेक्टर्स का कर दिया जाए।
तो ऑलरेडी किस किस का हो चुका है ये लिखा है, BPCL, Air India, Shipping Corporation of India, Container Corporation of India, IDBI Bank, BEML, Pawan Hans, Neelachal Ispat Nigam Limited, ये सब ऑलरेडी कंप्लीट कर दिए इन्होंने 2021-22 में। अभी दो दिन पहले की बात है, आपने सुना होगा। अदर देन आईडीबीआई बैंक, उसके अलावा we propose to take a privatisation of two public sector banks also. तो उन्होंने पब्लिक सेक्टर बैंक और जनरल इंश्योरेंस कंपनी को प्राइवेटाइज कर देंगे। कब कर देंगे? मतलब सब कुछ प्राइवेट हाथों में ही भेजे जा रहे हैं। तो अभी करेंगे ना इन ईयर 2021-22, मतलब थोड़े दिनों में वो भी हो जाएगा, ठीक है, चल रहा है ना अभी ये तो। 21-22 we would also bring IPO, मतलब इनिशियल पब्लिक ऑफर एलआईसी में भी निकाल दिया जाएगा। यस, एलआईसी में भी निकाल दिया जाएगा। Government financial reforms, so financial reforms के लिए गवर्नमेंट ने क्या किया है, treasury single account system, autonomous body directly draw कर सकते हैं fund from government account at time of actuation actual. So basically क्या कह रहे हैं कि अब ट्रेजरी सिंगल अकाउंट खोला गया है कि अगर आपको गवर्नमेंट का अकाउंट से कुछ लेना है तो जैसे आपको पता है ना ई कुबेर है और आपको गिल्ट अकाउंट बनाना पड़ता है और अलग अलग सिक्योरिटीज़ अलग अलग उसमें हो जाती हैं, तो इसके लिए ट्रेजरी सिंगल अकाउंट ओपन किया जाएगा। ये रिकमेंडेशन ऑलरेडी की गई थी फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के अंदर और इसकी डिटेल उसमें भी मेंशन है कि यहाँ पर ना बहुत सारे स्पॉन्सर्ड स्कीम है, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, मतलब जो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा से आती हैं उनको एक ही जगह लाने में हेल्प होगी, ठीक है, और कंसोलिडेशन हो जाएगा, इकट्ठे आ जाएंगी। Government committed to development of multi state cooperatives. Cooperative bank already आपको पता है स्टेट कोऑपरेटिव्स में सिंगल स्टेट और मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव्स होते हैं, कोऑपरेटिव बैंक में पढ़ा है हमने डेफिनेशन में। अब उसके अंदर मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव्स और ज़्यादा डेवलप किए जाएंगे ताकि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस हो जाए। और इन्होंने ये भी पॉइंट कहा था कि जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हैं उनको थोड़ा दर्जा अच्छा कर दिया जाए और वहाँ से जो कंपनीज एक्ट के अंदर कंपनीज बनती हैं उनके कहीं ना कहीं पार लाने की कोशिश है, एक साथ लाने की कोशिश है। अब हम एग्रीकल्चर की तरफ आ जाते हैं जी। एग्रीकल्चर में क्या किया गया, मिनिमम सेलिंग प्राइस उन जो किसान हैं उनकी फसलों का उनका 1.5% गुना दिया जाएगा, 1.5 गुना दिया जाएगा, ठीक है। जितनी भी उनकी लागत आई है, कॉस्ट आई है, खर्च आया है प्रोडक्शन करने में, उनका 1.5 गुना दिया जाएगा। स्वामित्व स्कीम के अंदर स्वामी बना दिया गया उनको जगह का, लैंड का, तो लैंड रिकॉर्ड्स को और ज़्यादा डेवलप किया जाएगा। लोगों के खुद के नाम पे मकान बन रहे हैं, उनके नाम, उनके मकानों के नंबर डल रहे हैं और उनकी रजिस्ट्रियाँ पक्की हो रही हैं, तो वो स्वामित्व स्कीम के अंदर आ रहा है। प्रॉपर्टी ओनर बना दिया जाएगा विलेजर्स को।
Then operation games green scheme already आप जनरल अवेयरनेस की क्लास में देखोगे, दो तीन साल पहले करा चुकी हूँ मैं, इस बार दोबारा आया बजट में। Operation green scheme basically tops के लिए है। टॉप्स मतलब टोमेटो, अनियन, पोटैटो, टमाटर, प्याज और आलू, इनके जो उचित दाम है, अच्छे प्राइसेस हैं, वो इनको मिलने चाहिए, इनके सही प्राइस फार्मर्स को मिलने चाहिए। फिशरीज, हाँ जी, क्या देखूँ भी तुम्हारा कमेंट? नॉन रेजिडेंशियल को 182 दिया वाले वन, वो उसके लिए नहीं है, वो वन परसेंट कंपनी के लिए जो रेजिडेंशियल स्टेटस है वो 120 डेज का माना जाएगा, ठीक है। पहले 182 था, अब हम बात वो कर रहे हैं, पूरा ओवरऑल में नहीं कह रहे हम, वन परसेंट कंपनी खोल सकते हैं वो, उसके लिए कह रहे थे। फिशरीज, फिशरी मतलब ये हम Paper 1 में भी पढ़ रहे हैं फिशरीज वाला पॉइंट, ठीक है। आ, किसको? नील क्रांति, ब्लू रेवोल्यूशन के अंदर। तो इधर mainly five major fishing harbours open किए जाएंगे और ये होंगे कोची, चेन्नई, विशाखापट्टनम, पारादीप और पैटूघाट, ठीक है। तो यहाँ पे इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के लिए, फिशरी एक्टिविटीज़ के लिए इसको हब बना दिया जाएगा इन पांच को। और ऑल्सो इनलैंड फिशरिंग भी हमने डिस्कस किया था कि इंडिया में इनलैंड फिशरिंग बहुत सस्ती होती है और इनलैंड वेज को भी डेवलप करना बहुत ज़रूरी है। इनलैंड का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है जो बीच में हमारे जो टेरिटरी के अंदर नॉर्मल जो नदियाँ बह रही हैं, सिर्फ घाटों में नहीं, मतलब जो समुद्र की साइड पे जा रहा है वो वाला नहीं, समुद्र के अलावा रिवर, झरने, पूल, ये सब की बात हो रही है। सो इनलैंड में फिश लैंडिंग सेंटर्स कुछ ओपन किए जाएंगे वाटरवेज रास्तों के साथ। Then multipurpose seaweed park Tamil Nadu में खोला जाएगा, ठीक है। फाइनेंशियल इंक्लूजन की बात करते हैं हम, ये हम कल बैंकिंग में पढ़ रहे थे प्लस क्लास में। सो फाइनेंशियल इंक्लूजन की जो स्कीम है स्टार्टअप के लिए निकाली गई है, वो भी आप लोग अगर स्टार्टअप खोलना चाहते हो और आप एस सी एस टी के लिए वुमेन, एस सी एस टी हैं या फिर विमेन हैं, तो आप लोगों का जो मार्जिन रिक्वायरमेंट है लोन लेने के लिए उसको बहुत कम कर दिया है। मतलब क्या होता है ये, अगर आप बेसिकली, um, कोई नया काम करना चाहते हो, स्टार्टअप करना चाहते हो, तो आपको लोन लेना होता है, लेकिन लोन के लिए कुछ गिरवी रखना पड़ता है, लाइक आप जगह गिरवी रखते हो या कुछ गिरवी रखते हो। पहले इसके लिए से उसका जितना लोन चाहिए उसका स्टार्टअप्स के लिए 25% तक का रखना पड़ता था, अब उसको घटा के 15% तक का कर दिया है मार्जिन रिक्वायरमेंट, जिसकी वजह से आप और ज़्यादा लोन ले सकते हैं, पहले से ज़्यादा लोन ले सकते हैं। एग्जाम्पल मैं देती हूँ, जैसे कि मान लीजिए आपको अगर आप डेढ़ सौ परसेंटेज डेढ़ सौ गज की जगह है, लेकिन उसकी जगह पे आपको लोन मिल जाएगा एक लाख पचास हज़ार के आसपास, ठीक है। तो ये उस तरीके से होगा पंद्रह परसेंट। सो एक्टिविटीज़ के लिए कर सकते हैं। किसके लिए? आप कोई सी भी एक्टिविटी है आपकी एग्रीकल्चर से रिलेटेड या उससे रिलेटेड, उससे रिलेटेड में एग्रीकल्चर, पोल्ट्री फार्मिंग और आ, ऐसी चीज़ें आ जाती है जो गांव वाले विलेजेस वाले एरिया में किया जाता है। तो फाइनेंशियल इंक्लूजन बनाया जाएगा। रेलवेज, रेलवे में वन स्टेशन वन प्रोडक्ट का कंसेप्ट निकाला गया है बिजनेस एंड सप्लाई चेन के अंदर। और मेनली ये तो अमाउंट है ना कि वर्ल्ड क्लास टेक्नोलॉजी यहाँ पर लेके आनी है, तो 2000 किलोमीटर रेलवे नेटवर्क बनाएंगे वर्ल्ड क्लास टेक्नोलॉजी के साथ। 400 न्यू जनरेट करेंगे Vande Bharat train, new Vande Bharat train निकाली जाएगी अगले तीन साल के अंदर अंदर। गति शक्ति, गति मतलब चाल, कार्गो टर्मिनल्स बनाए जाएंगे, ठीक है। सो ये सब है। मल्टी लॉजिस्टिक के लिए, मतलब ये कार्गो जैसे ये कंपनीज होती हैं इनको सामान इधर से उधर भेजना होता है तो वो लॉजिस्टिक के लिए, ठीक है। जैसे अमेजोन वाले हमारे लिए लॉजिस्टिक लेके आते हैं ना, जग जिसमें भी लेके आते हैं सामान, वो सब लॉजिस्टिक मतलब एक सामान दूसरी जगह तक पहुंचाने का तरीका, उसके लिए Gati Shakti cargo terminals. Then next is Parvatmala. Parvatmala क्या है? आपने ये वैसे कल देखा होगा बजट में भी उन्होंने कि दिखाया कि एक पर्वत से दूसरे पर्वत तक रस्सी के द्वारा जो वो चलता है ना, जिसको वैसे तो क्रेन होती है वो एक तरीके से, तो वो बनाया जाएगा कि डिस्टेंस इजीली कवर किया जा सके एक जगह से दूसरी जगह पे। किस किसने देखा था? बहुत अच्छा है ये। एट रोवे रोडवे प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं सिक्सटी किलोमीटर लेंथ के पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के द्वारा। पर्वत में माला बांध दी जाएगी। वाह भाई वाह, क्या नाम सोचा है। Can Betwa project, Ken Betwa project क्या है? सो, ये है कि जो रिवर है उनको भी आपस में लिंक करना है, ठीक है। जैसे कि कैन जगह का नाम है, कैन रिवर को बेटवा रिवर से बोथ ट्रिब्यूनरी, एक मिनट, ट्रिब्यूटरीज ऑफ यमुना, यमुना को आपस में लिंक करना है, ठीक है, ऐसा। हाँ जी मैम, प्राइवेट करके अच्छा कर रहे हैं कि नहीं? ये तो भाई ऐसा है। अच्छा, सो देखो अच्छा है भी नहीं भी, हम क्या कर सकते हैं, वो अपना बर्डन कम कर रहे हैं एक्चुअली, ठीक है, प्राइवेटाइजेशन कर करके ना बर्डन कम कर रहे हैं। उनके हिसाब से जो हमारा बर्डन है, डेफिसिट है, वो इससे कम होगा और जल्दी उबर पाएंगे इस प्रॉब्लम से। Then micro small मीडियम एंटरप्राइजेस जो होते हैं इनके लिए क्या स्कीम्स निकाली है आपको पता है, ये तो पेपर में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लेता है। तो उद्यम, ई श्रम, श्रम मेहनत, N C S national career service project, आसीम, आप लोग जो एम्प्लॉयर हैं वो आसीम पे अपना पोर्टल बना सकते हैं, एम्प्लॉयज़ इनके पोर्टल पे जाके देख सकते हैं। जैसे नौकरी डॉट कॉम हुआ करता था, उसकी जगह पे अब आसीम आ गया है। पेपर में इसकी आई थिंक फुल फॉर्म पूछी थी इस बार। इमरजेंसी क्रेडिट लिंक गारंटी, कि अगर एकदम से कोई इशू हो इन कंपनीज को तो इनको क्रेडिट मिल सके, उसकी गारंटी, ठीक है। E C L G S, guarantee trust micro and small enterprise के लिए कौन सी क्रेडिट गारंटी, उधार, उधार की गारंटी, ठीक है, एंटरप्राइजेस के लिए। Raising and accelerate M S C M Es performance, ramp, उनको बढ़ावा देना है आगे जाके। Skill development, digital ecosystem for skill development, skill development के लिए ये सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, Paper 1 के लिए भी, क्योंकि स्किल डेवलपमेंट का आता ही है, एजुकेशन भी दोबारा आगे मैंने कहा था आएगी। तो डिजिटल इकोसिस्टम बनाना है स्किल और लाइवलीहुड को डेवलप करने के लिए, इसको बोला है देश स्टैक ई पोर्टल, मतलब देश digital ecosystem for skilling and livelihood. So ये लॉन्च किया जाएगा। आपके वो जितने भी लोग हैं वो ई पोर्टल है, ऑनलाइन पोर्टल है। अब इसके अंदर आप अपने स्किल सीख सकते हैं, या ऑलरेडी स्किल है तो उसको शार्प कर सकते हैं, या फिर आपको ऑनलाइन ट्रेनिंग मिल पाएगी। तो स्टार्टअप्स को प्रमोट किया जाएगा ड्रोन शक्ति के लिए, drone as a service, drone as a service के लिए। देन एजुकेशन के अंदर वन क्लास वन टीवी <laughs> तो प्रोग्राम निकाला गया है ई विद्या। ये क्वेश्चन आया हुआ है ऐसे भी, बताओ ई विद्या क्या है? वन क्लास वन शक्ति, ई विद्या वन क्लास वन शक्ति से रिलेटेड है। Then virtual labs, virtual lab का मतलब है ऑनलाइन बच्चे लैब के अंदर एक्सपेरिमेंट्स कर सकते हैं ऐसा। Then high quality e content, e content अच्छा होना चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक कंटेंट, तो डिजिटल टीचर्स के द्वारा ये डिलीवर किया जाएगा। Digital university world class quality education provide कराएगी। तो ये तो हो गया एजुकेशन से रिलेटेड। हाँ जी, हाँ बिल्कुल, कोई बात नहीं, न्यू एडिशन मेरा नया आएगा, मैं इसके बारे में अनाउंस करूँगी फ्राइडे को कि एग्जैक्टली उसमें क्या है, है ना, ये सब चीज़ें सारी विल बी डिस्कसिंग। फिर आते हैं हेल्थ की तरफ। हेल्थ में नेशनल डिजिटल हेल्थ इकोसिस्टम को रोल आउट किया गया है। इसके अंदर टेली मेंटल हेल्थ हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हो गया ये। सक्षम आंगनवाड़ी, बहुत डिटेल में मैंने आपके लिए ये लेसन बनाया ताकि कुछ छूटे ना। और भाई मेरा काम ही यही है, मैं सब पढ़ाती हूँ, ठीक है, ज़्यादा पढ़ाती हूँ मैं, ताकि मुझे पता है हंड्रेड परसेंट फिर तभी यहीं से आएगा।
Now this is very important paper one के लिए भी। वो क्या है? ईवीजीसी। ईवीजीसी की फुल फॉर्म बताओ, लिखी भी हुई है फिर भी चीटिंग कर लो, कोई नहीं। Animation, visual effect, gaming and comic promotion task force for setup realise potential in this sector. तो यहाँ पे एनिमेशन को, विजुअल इफेक्ट, गेमिंग, कॉमिक, इन सबको आगे बढ़ावा दिया जा रहा है, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर पोटेंशियल बहुत है, इस टास्क फोर्स को प्रमोट किया जा रहा है। हाँ जी जी। टेलीकॉम सेक्टर, जो ये फ़ोन वाला टेलीकॉम, इंटरनेट, ये सब चीज़ें आ जाती है इसमें। सो डिज़ाइन लेड मैन्युफैक्चरिंग, और इसके अंदर फाइव जी को भी आपको पता ही है प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव स्कीम दे दी है कि आप जितना अच्छा प्रोड्यूस करोगे, जितना काम करोगे, उससे रिलेटेड आपको इंसेंटिव मिलेंगे। Export promotion, special economic zone, अच्छा ये जो वो था गुजरात वाला गिफ्ट, वो भी स्पेशल इकोनॉमिक जोन में आ गया है, ठीक है, स्पेशल इकोनॉमिक जोन में आ गया। अच्छा, development of enterprise and service hub, इनकी डेवलपमेंट करनी है। आत्मनिर्भर भारत, आत्मनिर्भरता इन डिफेंस, डिफेंस में 68% टोटल जो बजट का हिस्सा है उसको डोमेस्टिक इंडस्ट्री के लिए ही लगाया गया है। इंडिपेंडेंट नोडल अम्ब्रेला बॉडी बनाई जाएगी जो कि क्या काम करना है क्या नहीं उसको विचार करेगी, ठीक है, ये सब। एक परिवेश भी था इसी के जैसा, उसके बारे में भी बजट में बोला था। वैसे परिवेश एक ऐसा पोर्टल है कि जितने भी गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट है, अगर उनको कोई काम करना है तो उनको पहले परमिशन लेनी होती है, तो वो परमिशन प्रवेश पोर्टल से भी ले सकते हैं इजीली। ये मैंने प्लस क्लास में भी कराया हुआ है, जनरल और फ्री क्लास की जनरल अवेयरनेस में भी पहले करा रखा है। इंडिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है स्ट्रेटेजिक सेक्टर जो इंडिया ने रिकॉग्नाइज किए हैं वो कौन कौन से हैं? टोटल फोर, ठीक है, टोटल फोर है। इसमें से प्रॉपरली इंडिया गवर्नमेंट ने अपने पास जो रखा हुआ है वो है एटॉमिक एनर्जी, स्पेस, डिफेंस, इस चीज़ को। और उसके अलावा transport, telecommunication, power, petroleum, coal, other minerals, banking, insurance, financial service, ये भी कहा गया है कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारी सफलता के लिए। फिर नॉन स्ट्रेटेजिक सेक्टर कौन से हुए? वो हुए इसके अलावा अदरवाइज जो भी है, या तो उनको प्राइवेटाइजेशन किया जाएगा, जैसे कि अभी इन्होंने एयर इंडिया को कर दिया, या फिर उनको पूरी तरीके से बंद कर दिया जाएगा जो इनके अलावा बचे हैं। मतलब कि सिर्फ यही कहीं ना कहीं गवर्नमेंट के दायरे में ज़्यादा है, इसके अलावा सबकी या तो सेल हो जाएगी या तो बंद हो जाएंगे। स्ट्रेटेजिक सेल हंड्रेड परसेंट सेल लगी हुई है। सनराइज अपॉर्चुनिटी, सनराइज अपॉर्चुनिटी में क्या है? इसके अंदर है सूर्य, रिन्यूएबल एनर्जी, पीपल, एनवायरनमेंट। तो गवर्नमेंट ने कंट्रीब्यूट किया है, करने को बोला है कि R and D, research and development, sunrise opportunity, artificial intelligence को इंक्रीज किया जाएगा, जियो स्पेशियल टर्म्स, ठीक है, ड्रोन से भी, ड्रोन होते हैं जो ऊपर उड़ रहे होते हैं ना, इस बारी निकाला ही था, ठीक है। वो प्रॉपर स्कीम क्या एग्जैक्टली वो तो मैं बाद में बताऊंगी, लेकिन यहाँ पे जो ड्रोन यूज बोले गए हैं वो वही है जो गवर्नमेंट देखती है कि कहाँ पे क्या गतिविधि चल रही है और क्या करना चाहिए। आ गया जी, आ गया, ठीक है, कहाँ अटक गई थी पता नहीं मैं। चलो, engineering transition, energy transition climate action के लिए मैन्युफैक्चरिंग करनी है हाई एफिशिएंसी सोलर मॉड्यूल्स, ठीक है। गोल ऑफ टू एट्टी गीगावाट, ये आप नोट ही कर लो, बहुत ज़रूरी है। हमारे तो गोल, ये गोल जब देखो थोड़े ट्विस्ट करते रहते हैं, खामोखा याद करने पड़ते हैं, फिर करो फिर अब और क्या कर सकते हो आप। सो सोलर मॉड्यूल से रिलेटेड जो गोल इनके लिए इन्होंने जो पैसा लगाया है अब 280 गीगावाट इंस्टॉल्ड पावर बाय 2030। जो 500 गीगावाट है ना वो तो टोटल है जी, वो क्या है, वो टोटल 500 रिन्यूएबल एनर्जी से, ये क्या है सोलर, समझे? Yes, so this is solar modules के लिए 280 कर दिया है, 280 गीगावाट कहा गया है 2030 तक। और नेट जीरो इमिशन भी आपको पता ही है 2070 तक करना है। हाँ जी, लिख लिया Paper 1 के लिए। 5 टू 7% बायोमास पैनल को यूज करना है co fired in thermal power plants. Biomass बनती कहाँ से है? ये जो डिफरेंट पावर प्लांट्स होते हैं या शुगर मिल्स होती हैं, है ना, को जनरेटेड, को जनरेशन से ज़्यादा इंक्रीज होती है, ये ज़्यादा बनती है। तो बस वही बात है कि जहाँ पे थर्मल पावर प्लांट है उनके साथ ही आप बायोमास भी बना लो। कितने बना लो, 5 टू 7 परसेंटेज, ये लो जी 5 टू 7 परसेंटेज, ठीक है। ऐसा एक्स्ट्रा इनकम इससे होगी फार्मर्स को, अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटी भी मिलेगी उन लोगों को, और इससे जो बिना बात पे स्टबल बर्निंग होती है, इससे पराली वगैरह होती है, उससे भी बचेंगे, ठीक है। 4 पायलट प्रोजेक्ट निकाले गए हैं। कोल गैसिफिकेशन, कोल गैसिफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। एक्चुअली कोयले को हम जब इस तरीके से यूज़ करते हैं डायरेक्टली, देन ये कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करता है। बट कहा जा रहा है कि अगर इसका गैसिफिकेशन किया जाए, इसको कन्वर्ट करके, देन वो कार्बन डाइऑक्साइड कम इमिट करेगा और ये हमारे लिए काफ़ी सस्ता पड़ेगा और हमारे पास कोयले के भंडार बहुत ज़्यादा हैं इंडिया के पास, इसलिए, ठीक है, और इसलिए इसको कन्वर्ट करना है। कोल को केमिकल में कन्वर्ट किया जाता है इंडस्ट्रीज़ के लिए, ठीक है। फाइनेंशियल सपोर्ट टू फार्मर्स, जो स्केड्यूल कास्ट से हैं, स्केड्यूल टाइप ट्राइब से हैं और जो एग्रो फॉरेस्ट्री करना चाहते हैं, उन लोगों को भी हेल्प मिलेगी। नाउ अभी कैपिटल इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं। Public capital investment contribute to pump prime private investment.
पीपीपीपी पब्लिक इन्वेस्टमेंट को कंटिन्यू किया जा रहा है कि वो पंप करे, मतलब ज़्यादा आगे लेकर आए प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को साथ में, ठीक है, ऐसा। अच्छा, सो कैपिटल बजट कितना निकाला वो अलग चीज़ है। अब देखिए, देखते हैं यहाँ पे जीडीपी, पब्लिक कैपिटल इन्वेस्टमेंट जो है वो सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी का 2.9% होना चाहिए। परसेंटेज करनी है इसलिए आंकड़ों पे नहीं परसेंटेज पे जाते हैं हम। इफेक्टिव कैपिटल एक्सपेंडिचर और प्रॉपरली जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है वो कहा गया है कि 4.1% होना चाहिए। कैपिटल मतलब कि, अ, जो लॉन्ग टर्म एसेट्स में हम एक्सपेंडिचर करते हैं वो, ठीक है। हाँ जी, मैं वैसे साढ़े सात बजे सुबह आती हूँ, लेकिन अगर मैं लेट आती हूँ या टाइम चेंज होता है तो मैं टेलीग्राम में बताती हूँ, तो मैंने आज टेलीग्राम में बता दिया था, ठीक है। Nav classes टेलीग्राम में सर्च करके फॉलो करके रखो, which is very important. Gift हो गया भाई गुजरात में हो गया। आगे मोबिलाइजिंग रिसोर्सेज, रिसोर्सेज को मोबिलाइज करने के लिए venture capital, public inter, um, equity, uh, को भी गवर्नमेंट, uh, एनकरेज करेगी ताकि रिसोर्सेज और ज़्यादा आए, ठीक है। ब्लेंडेड फंड्स जो है सनराइज प्रोजेक्ट्स के लिए, ब्लेंडेड फंड का मतलब क्या है? अब मतलब ये फंड्स गवर्नमेंट, प्राइवेट या अदर सेक्टर से भी लिए जाएंगे, सो that sunrise यानी कि वो जो फोटोवोल्टैक, सोलर एनर्जी वगैरह है, इनका बेनिफिट लिया जा सके। सॉवरेन ग्रीन बॉन्ड्स, गवर्नमेंट के खुद के ग्रीन बॉन्ड्स निकलेंगे जिसको गवर्नमेंट इस रिन्यूएबल एनर्जी के लिए यूज करेगी, उससे जनरेट हुआ हुआ पैसा, ठीक है। अगर आप चाहें तो इस बारी गवर्नमेंट के बहुत सारे ढेर सारे बॉन्ड्स निकलने वाले हैं। If you want to invest they are safe and you can invest. Return भी मिलता है अच्छा, लेकिन अभी ये क्लियर नहीं किया गया बजट में कि एक्चुअली कितना मिलेगा, लेकिन हाँ भी निकालेंगे बॉन्ड इस साल। Digital rupee, digital rupee India की खुद की ई करेंसी आपको पता है, so reserve bank of India के द्वारा स्टार्ट हो रही है 2022-23 से, और प्रोवाइड करना greater physical space state scheme financial assistance provide करेगी कैपिटल इन्वेस्टमेंट के लिए, ठीक है। तो खैर फिस्कल के लिए वो हो गया हमारा। फिस्कल मैनेजमेंट का मैंने ये वाला पॉइंट भी आपको क्लास स्टार्ट होते ही बता दिया था, आंकड़े ये वाले की इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये देखो कि हमारा फिस्कल डेफिसिट अभी कितना आया 6.9, आगे कितना पैक किया 6.4, ठीक है, दिस इज इंपॉर्टेंट। रिवेन्यू वाला 3.8, राइट, ये रहा, यही चीज़ है जो मैंने पीछे बताई, ठीक है। 6.4 पैक किया है कि इतना होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए डेफिसिट, रिवेन्यू डेफिसिट, और जो 6.9 अभी इस साल का हुआ था। 15 फाइनेंस कमीशन के अंदर बता दिया गया था। ये क्या चीज़ है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंटली डिस्कस किया गया। ये है gross state domestic product, state level पे गवर्नमेंट का जो प्रोडक्ट है उसका उसको फोर परसेंट तक आ, सील कर दिया कि इससे ज़्यादा उधार वो ना ही ले ताकि उनको डेफिसिट ना हो, ठीक है। तो ये चीज़ है। और स्टेट एक्सपेक्टेड है to reach fiscal deficit of three percentage. जो स्टेट है ना, स्टेट लेवल पे ऐसा लगता है कि थ्री परसेंटेज डेफिसिट हो सकता है gross state domestic product. Direct taxes पे आ जाते हैं हम, फिर इनडायरेक्ट टैक्स पे आएंगे, ठीक है। डायरेक्ट टैक्स में vision to establish trustworthy tax regime. Trustworthy regime होना चाहिए, मतलब टैक्स को और आसान कर देंगे लोगों के लिए भरना और सिंप्लीफाई कर देंगे टैक्स सिस्टम को। अपडेटेड रिटर्न, रिटर्न्स भरने का तरीका अलग हो जाएगा, अपडेट हो जाएगा, थोड़ा सा ईजी हो जाएगा। और updated return on payment of additional tax, और यहाँ पे कुछ ऐसा प्रोविजन भी होगा कि अगर जैसे आपने एडिशनल टैक्स पे किया तो उसमें अपडेटेड तरीके से उसको फाइल कर सकते हैं, ठीक है। Will able to enable to access to declare income missed out earlier. Tax की चोरी से भी बचाएगा कहीं ना कहीं, जो पहले मिस हो गई है कोई इनकम उसको भी अब जांच करने में काफ़ी जल्दी कारगर होगा, ट्रांसपेरेंसी बढ़ेगी। कॉर्पोरेट सोसाइटीज़ की बात करते हैं फ्रेंड्स। देखो जो मैट है, मिनिमम अल्टरनेट टैक्स, वो किस पे लगता है? वो बेसिकली लगता है कंपनीज पे, राइट। वो पहले 18.5 था, फिर उसको 15 परसेंटेज कर दिया गया था लास्ट ईयर। अब लेकिन जो सोसाइटीज वाला था कॉर्पोरेट सोसाइटी में, इस पे लगता है एएमटी, यानी कि अल्टरनेट मिनिमम टैक्स, मतलब आगे पीछे कर दिया, उसमें मैट कर दिया, इसमें एएमटी कर दिया गया है। एएमटी है एक्चुअली हमेशा से। इसको 15% नहीं किया था, इसमें 18.5% ही था, मैंने प्लस क्लास में भी अच्छे से डिटेल में समझाया था। तो अब इसको 15% कर दिया है ताकि जो कॉर्पोरेट सोसाइटीज़ है और कंपनीज एक्ट है दोनों एक जैसे साथ साथ चले, ठीक है। लेवल प्लेइंग फील्ड बन जाएगी, एक लेवल प्लेइंग फील्ड बन जाएगी दोनों की। सरचार्ज जो है कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ का उसको भी कम कर दिया है, पहले 12% हुआ करता था, उसको 7% कर दिया है, जो कि अगर किसी की इनकम वन करोड़ टू टेन करोड़ होती है उन उन कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के लिए, ठीक है। तुम उल्टा क्या सुनते हो स्मृति? फिफ्टीन परसेंट अब हुआ है, ठीक है, हो हो करती रहो खान कहा उल्टा सुनती हो। पहले एटीन पॉइंट फाइव था, अब पंद्रह हुआ है। Tax relief to person with disability, जो पर्सन पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो उनको भी काफ़ी टैक्स में रिलीफ मिलेगा। हाँ जी, जैसे कि lump sum amount from insurance scheme, payment of annuity, lump sum amount from insurance scheme to allowed differently abled, मतलब अगर आपको कोई इंश्योरेंस स्कीम से कोई पेमेंट मिलता है, ठीक है, और अगर ये पेरेंट इस पर्सन के डिपेंडेंट को मिलता है, पेरेंट्स को या फिर गार्डियंस को, तो attaining the age, after attaining the age of sixty, मतलब इन लोगों में साठ साल के जब हो जाते हैं तो उसके बाद कुछ अमाउंट मिलता है, तो वो टैक्स डिडक्टेबल हो जाएगा।
Parity in national pension scheme, जो नेशनल पेंशन स्कीम है उसमें टैक्स की डिडक्शन लिमिट को बढ़ा दिया है, टेन परसेंट से फोर्टीन परसेंट कर दिया गया है, ठीक है, दस परसेंट से चौदह percent on employer contribution to national pension schemes, national pension scheme से रिलेटेड। हाँ जी, और ये बेसिकली टैक्स की डिडक्शन अब ज़्यादा मिलेगी आपको अगर आप नेशनल पेंशन स्कीम में कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो। और इसको पार लेकर आ गया सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के साथ। जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को मिलता था चौदह परसेंट, तो अब जनरली सभी को मिलेगा। देन इंसेंटिव फॉर स्टार्टअप्स, जो स्टार्टअप्स हैं, एक्चुअली आपको पता है कि स्टार्टअप का जो इंसेंटिव है वो दो हज़ार बाईस में ख़त्म हो गया था, अभी इसको इंक्रीज कर दिया टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री तक कर दिया है स्टार्टअप वाली स्कीम्स के इंसेंटिव्स को, ठीक है। इनकम टैक्स में पढ़ते हैं हम ये incentive under concessional tax regime, इसको भी टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर तक कर दिया है, ठीक है, जो दो हज़ार इक्कीस बाईस तक था उसको चौबीस तक कर दिया है। पीजीबीपी का है ये, profit and gain business profession. Now scheme for taxation virtual digital asset, ये कर दी उन्होंने गड़बड़ी। सो uh, ये जो uh, क्या कहते हैं क्रिप्टो करेंसी एंड ऑल है ना, तो सिर्फ क्रिप्टो करेंसी नहीं, मतलब कोई से भी वर्चुअल वर्चुअल डिजिटल एसेट होगा, अगर आप उसको बेचोगे आपको उसको प्रॉफिट होगा, तो आपके ऊपर शॉर्ट टर्म कैपिटल हो गेन या फिर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हो, सीधा तीस परसेंट थर्टी परसेंट टैक्स लग जाएगा, ठीक है। यस, सो इसको दो तरीके से देखा जा रहा है कि सम पीपल आर सेइंग कि एटलीस्ट ये लीगल हो गया, हम तो यही नहीं समझ में आता लीगल है कि नहीं, ठीक है। And some people are saying कि यस, इससे वैसे ही आप देख रहे हो बिटकॉइन काफ़ी नीचे गिर गया है <laughs> तो कुछ मिलेगा ही नहीं। खैर, gift of virtual digital asset also tax in hand of recipients. और अगर किसी ने किसी को गिफ्ट दिया, वर्चुअल क्रिप्टो करेंसी गिफ्ट दे दी, मैंने आपको गिफ्ट दे दी क्रिप्टो करेंसी, तो जो ले रहा है उसके हाथ में टैक्सेबल होगा, ठीक है, ऐसा। हाँ, ओहो, अभी आठ, यार तुम लोग बड़े शैतान हो, वहां पेज दिखता है, इसको हटा दूं मैं अगली क्लास से, अभी और पेज है। <laughs> लिटिगेशन मैनेजमेंट, जहाँ पे लिटिगेशन लगेगा, जहाँ पे किसी के ऊपर लड़ाई झगड़े होंगे, है ना, तो उसको मैनेज किया जा सकता है, सुलझाया जा सकता है। कैसे? हाई, जैसे कि आ, कोई ऐसे इश्यूज होंगे इस वर्चुअल डिजिटल एसेट्स से जो कि हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के रिलेटेड केस के पार होंगे, तो फिर इसको वो फाइल कर सकते हैं, अपील डिपार्टमेंट के द्वारा फाइल की जा सकती है, और जैसा भी आगे डिसाइड होगा इसके ऊपर प्रॉपर आएगा कि लिटिगेशन की केस वगैरह कैसे हुआ।
तभी तुमने थैंक यू अभी तक नहीं बोला, क्योंकि अब ट्रांसपेरेंसी है मेरी स्लाइड में भी है, वहाँ दिख रहा है कि कितनी स्लाइड बची है। कोई नहीं, अच्छी बात है। क्रिप्टो मैं मेहनत की है भाई, साठ स्लाइड बना के लाई हूँ तुम्हारे लिए। Crypto gain to be taxed at thirty percentage. So जो भी आपको क्रिप्टो करेंसी पे टैक्स लगेगा वो थर्टी परसेंट लग जाएगा, बिल्कुल फ्लैट। मान लीजिए एग्जांपल के लिए एक हज़ार रुपये क्रिप्टो ट्रांजेक्शन हुई और आपका तीस परसेंट बिल्कुल इनकम टैक्स की स्लैब में लग गया। Also user can not set off the loss of crypto against any other year. तो इससे अगर वो लॉस हो गया मान लो, तो लॉस को भी आप आगे सेटल नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो tax on crypto profit made from transfer less cost, मतलब जितनी भी आपकी कॉस्ट आई थी, अरे यार क्या हो गया, जितनी भी कॉस्ट आई थी उसके उस वैसे वो माइनस कर देंगे बीच में से, ठीक है। टैक्स ऑन क्रिप्टो गिफ्ट, अगर आप गिफ्ट भी दोगे तो भी आपको आ, उसके ऊपर टैक्स लेगा, जो ले रहा होगा गिफ्ट उसके ऊपर। अब आता है tax incentive I F S C, international financial service centre, जैसे कि गुजरात में खोले गए हैं, तो इनको क्या एग्जाम्पशन मिलेगी, किस किस को एग्जाम्पशन मिलेगी, this is very important. Income of non resident offshore derivatives, मतलब डेरिवेटिव क्या होता है जिसमें आप ऑप्शंस, फॉरवर्ड्स ये सब सेल परचेज करते हैं ना, राइट। तो इसके अंदर अगर नॉन रेजिडेंट है इन उनको जो ऑफशोर डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट से इनकम होगी उनका टैक्स एग्जाम्प्ट है पूरा hundred percent. Then over the counter O T C derivatives में से जो इनकम हो रही है, ऑफशोर बैंकिंग यूनिट मतलब इंडिया के बाहर के साथ, ये एनआरआईज है और ये भी ऑफशोर है मतलब outside India. Then royalty and interest on account of lease of ship, जिसके पास जहाज होते हैं, समुद्री जहाज, शिप, उसको कोई लीज पे देता है, उससे जो रॉयल्टी मिल रही है या इंटरेस्ट मिल रहा है उसके ऊपर, ठीक है वो। Then portfolio management service in ये इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर्स, तो इनको स्पेशल इकोनॉमिक जोन को बड़ा फायदा देते हैं। रियलाइजेशन ऑफ सरचार्ज, सरचार्ज जो होगा एसोसिएशन ऑफ पर्सन्स, सो पंद्रह परसेंट कैप कर दिया गया है उसको टोटल, ठीक है। चलो एजुकेशन सेस तो लगना ही है। एनी सरचार्ज और cess on income profit are not allowed as business expenditure, उसको बिजनेस एक्सपेंडिचर की तरह अलाउड नहीं होगा कहीं, उसका कहीं और आप उसका बेनिफिट नहीं ले सकते। और जो कॉमर्स वाले बच्चे हैं, अगर आप ये पढ़ना चाहते हो डिटेल में, तो मैंने ये स्लाइड बनाई है कि इनकम टैक्स का क्या फ़ायदा, पढ़ना है क्या, इनकम टैक्स का क्या फ़ायदा है इन लोगों को जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन में I F S C.
यूनिट्स में इन्वेस्ट करते हैं, ठीक है। उनको गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स तो जीरो है, लगता ही नहीं है, और उसके अलावा दूसरे टैक्स जो है वो भी जीरो है, ठीक है, जो बिल्कुल ही नहीं लगेंगे। तो मैंने शॉर्टकट में बता दिया है। बाकी नील टैक्स इनके लिए security transaction tax, commodity transaction tax, dividend distribution tax, long term capital gain, short term capital, सब जीरो, कुछ नहीं लगना इनको। अब आते हैं next, that is deterrence against tax evasion. लोग टैक्स की चोरी करते हैं, उसको कैसे रोकें? नो सेट ऑफ, कोई सेट ऑफ नहीं होगा इनका। लॉस अगेंस्ट अनडिस्क्लोज इनकम, किसी ने चोरी करी हुई है उसका कहीं पे भी सेट ऑफ नहीं होगा, उसके ऊपर पेमेंट देनी पड़ेगी। राशनिंग टीडीएस प्रोविजंस, बेनिफिट दिया गया है एजेंट्स को जो कि बिजनेस प्रमोशन स्ट्रेटेजी करते हैं, taxable in hand of agents. अगर कोई बेनिफिट अगर आ, मिला है टीडीएस से रिलेटेड तो एजेंट जो होते हैं उनके हाथ में वो टैक्सेबल है उनको। देन एजेंट को क्या मिलता है? कमीशन, तो उस कमीशन का पैसा। टैक्स डिडक्शन प्रोवाइड कराई जाएगी पर्सन गिविंग बेनिफिट्स, जो ऐसे बेनिफिट्स दे रहा है, इफ एग्रीगेट वैल्यू उस बेनिफिट की बीस हज़ार रुपये से ज़्यादा है किसी भी फाइनेंशियल ईयर में। जीएसटी, अब जीएसटी की बात करें, इनडायरेक्ट टैक्स की हो गई हम। जीएसटी चार साल हो चुके हैं इसको लाए को, और अब कुछ नए प्रोविजन निकाले गए हैं। और न्यू प्रोविजन क्या है कि एसएमएस के द्वारा रिटर्न के अब कोई प्रोविजन नहीं है। क्वार्टरली रिटर्न कर दिया, आसानी से दे सकते हैं छोटे tax payer. Then electronic invoice system, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक इनवॉइस जनरेट कर सकते हैं। इनपुट टैक्स स्टेटमेंट को वैलिडेट कराया जा सकता है। और प्री फिल्ड एडिटेबल, मतलब हमारा जो पोर्टफोलियो है ना जीएसटी का वो थोड़ा इजी हो गया है, ठीक है, प्री फिल्ड होता है, उसके अंदर थोड़ी सी एडिटिंग कर दो और भर दो ऐसा। और रिटर्न फाइलिंग को स्टैगरिंग ऑफ रिटर्न फाइलिंग, तो ये खैर हम पूरा डिटेल में डिस्कस कर भी लेंगे जब इनकम टैक्स पढ़ने वाले हम, ठीक है। Then capacity of GST system has to be enhance, इसकी कैपेसिटी एनहांस कर दी जाएगी। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से अब ये पता लगा जाएगा कि कौन जानबूझ के फर्जी जीएसटी के ऊपर फॉर्म भरवा रहा है और फर्जी you know आईटीसी क्लेम कर रहा है, ये सब चीज़ें पकड़ी जाएंगी अब। So finally we are done with the class, ठीक है। सो मजा ही आ गए। यस मैम, फोर कैसे टू थाउजेंड सेवनटीन में आया था ना, इफेक्टिव यू नो, क्योंकि कुछ छूट एक साल की दे दी थी ऐसा करके, तो इफेक्टिवली uh, बोला है उन्होंने, ठीक है। चार साल ऑलरेडी हो चुके हैं, effectively we are give doing GST management, so इसलिए सो अपने आप को प्रूव करके दिखाना है। Dream, believe, act and achieve, and have a nice time. All the very best for your JRF and अपनी लाइफ में आगे बढ़ते रहिए। अगर आपको सब्सक्रिप्शन लेना है तो आज अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हो तो माय डियर फ्रेंड्स आज आपको nav classes कोड पे ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट मिल रहा है। और आपको पता ही है कि मैं हमेशा सबसे ज़्यादा अपडेटेड रहती हूँ और सारी की सारी जो इन्फॉर्मेशन है आपको प्रोवाइड भी कराती रहती हूँ, ठीक है। सो मेक श्योर कि अगर आपको जो मैं करा रही हूँ वो सब अच्छे से आप करेंगे तो आपका इनफ है, आप बिल्कुल डेफिनेटली निकाल सकते हैं अपना NET JRF, ठीक है। ठीक है, थैंक यू। सो अपने आप को प्रूव करके दिखाना है। Yes, dream believe act achieve, hashtag डब्बा, हैशटैग जिम। और बताइएगा कि आज का सेशन कैसा रहा, अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर से शेयर कीजिएगा। Thank you and all the very best for your jrf.